गूगल दुनिया का सबसे बड़ा और जाना माना सर्च एंजिन जिसकी शुरुआत 1998 में हुई थी और आज ये हमारी डिली लाइफ का एक हिस्सा बन चुका है शायद ही कोई ऐसा होगा जो गूगल के बारे में ना जानता हो लेकिन आज मैं आपके लिए गूगल से जुड़े कुछ ऐसे अन्नोन फैक्ट्स लेकर आया हूँ जिसके बारे में आप शायद ही जानते हो मैं हूँ फैक्ट पेरेडाइज और शुरू करते हैं आज की वीडियो फैक्ट नमबर वान गूगल का सर्च एंजिन सौ मिलियन गिकाबाइट का है इतना सारा डेटा सेव करने के लिए हमें एक टेराबाइट की एक लाग हार्ट ड्राइव की जरूनत होगी एक टेराबाइट मतलब एक हजार जीबी और एक हजार जीबी की एक लाग हार्ट ड्राइव मतलब ये बहुत ज्यादा है फैक्ट नमबर टू गूगल स्ट्रीट व्यू मैप गूगल ने अपने स्ट्रीट व्यू मैप के लिए 80,46,000 किलोमीटर सड़क के बरावर फोटोग्राफ लिये थे इन ही फोटोग्राफ की बदौलत हम गूगल मैप पे दुनिया का कोना कोना देख सकते हैं फैक्ट नमबर थ्री स्क्रीन पर दिखाए गए आकडो के अनुसार गूगल पर प्रती वर्ष इतने सारे सर्चिस किये जाते हैं अगर इन आकडो को हम कम से कम टाइम के अंदर डिवाइड करें तो एक सेकंड के अंदर 60,000 से भी ज्यादा सर्च गूगल पर किये जाते हैं ऐसा कह सकते हैं fascinating इब तक तो आप जानचुके होंगे कि गूगल एक बहुत बड़ी कमपनी है लेकिन आप यह जानते हैं कि गूगल की कमाई क flexibility होती है या फिर एक महिने की कमाई साल की कमाई या फिर एक हफते की तो मैं आपको बता दू कि गूगल एक सेकंड में लगब ग्ग एक लाग तीस अजार नौसो रुपे कमाता है जी हां एक लाग तीस अजार नौसो फैक्ट नमबर फाइड गूगल ट्रिक्स जब आप गूगल में ए-स-क-e-w सर्च करते हैं तो गूगल डिस्प्ले का इंटरफेस थोड़ा दाई और जुग जाता है और अगर आप गूगल के सर्च में डूअ बैरल रोल ऐसा लिखते हैं तो गूगल का पूरा इंटरफेस 360 डिग्री घूम कर वापस अपनी जगा पर आ जाता है फैक्ट नंबर 6 गूगल पर हर दिन 16 प्रतिशत ऐसे सर्च किये जाते हैं जो पहले कभी किये ही नहीं गए मतलब हर दिन 15 प्रतिशत से ज़्यादा ऐसे सर्च होते हैं जो पहले कभी किये ही नहीं गए अमेजिंग फैक्ट नमबर सेवन गूगल सर्च रिजल्ट एंड ट्रांसलेटर गूगल सर्च रिजल्ट को फिल्टर करने के लिए दोसों से ज्यादा कॉंपोनेंट्स को ध्यान में रखता है गूगल ट्रांसलेट जब भी किसी चीज को ट्रांसलेट करता है तो पिछले 10 साल के डॉक्यूमेंट्स के अंदर उस चीजों को खोचता है गूगल के इसी फीचर के कारण हमें किसी भी चीज की परफेक्ट इंफोर्मेशन मिलती है और किसी भी भाषा को हम अपनी भाषा के अंदर ट्रांसलेट कर सकते हैं गूगल ने कॉपिराइट के उलंगन के चक्कर में 1.75 बिलियन साइट अपने अंदर से हटा दी थी गूगल के हेड ऑफिस में 200 बकरियों को घास काटने के लिए रखा गया है हाँ घास काटने के लिए गूगल घास काटने वाली मशीन नहीं रखता क्योंकि इस से निकलने वाली आवाज आफिस में काम कर रहे हैं लोगों को परेशान करती है जब आप गूगल के सर्च बार में गूगल डॉट कॉम स्लेश मार्स लिख कर सर्च करते हैं तो आप मंगलगरा का दृश्य देख सकते हैं तो यह थे गूगल के बार में दस रोचकता थे अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए चैनल पर पहली दफाँ आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए इसी के साथ जल्दी मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे हिल्दी and कीप बिंग आउसम